CLASS9 के एक्सरसाइज 2.3 का क्वेश्चन नंबर वन है। क्वेश्चन नंबर वन की दो वीडियोस हैं। पहले वाली वीडियो में हमने डिस्कस किया था फर्स्ट, सेकंड और थर्ड पार्ट को। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे फोर्थ और फिफ्थ पार्ट को। तो क्वेश्चन में क्या कह रहा है, find the remainder when x cube plus three x square plus में थ्री एक्स प्लस में वन इज डिवाइडेड बाई। हमें रिमाइंडर फाइंड करना है जब इस पोलिनोमियल को इससे डिवाइड करेंगे तो क्या रिमाइंडर आएगा और इससे डिवाइड करेंगे तो क्या रिमाइंडर आएगा। तो फोर्थ से शुरू करते हैं। तो इसे हम करेंगे by remainder theorem. Remainder theorem की वीडियो पहले बनाई जा चुकी है, इंपॉर्टेंट थ्योरम है, उसे आप देखिए, प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। ठीक है, तो रिमाइंडर थ्योरम क्या कहती है, यहाँ से हम x की वैल्यू निकालेंगे, इक्वल्स टू में जीरो रख के और इसमें पुट कर देंगे और सोल्व करेंगे, जो भी आंसर आएगा वो हो जाएगा रिमाइंडर। तो ये है फोर्थ, x प्लस में पाई, तो x प्लस में पाई, सॉरी x प्लस आएगा यहाँ पर, तो x plus pi equals to में जीरो रखेंगे और x की वैल्यू निकालेंगे। तो x की वैल्यू क्या आएगी, प्लस पाई को दूसरी तरफ भेजेंगे तो ये हो जाएगा माइनस में पाई। तो x की वैल्यू हमारी आ गई माइनस पाई, उसको हम इस पॉलिनोमियल में पुट करेंगे अब। तो यहाँ पर है x की क्यूब, पहले इस पॉलिनोमियल को लिख लेते हैं, ये है x की क्यूब प्लस में three x square plus three x plus में वन। तो इस पॉलिनोमियल में जहां पर भी x है उसकी जगह रखेंगे माइनस पाई। तो यहाँ पर x की क्यूब है तो x की जगह रखेंगे माइनस पाई, यानी कि माइनस पाई की क्यूब प्लस में थ्री एक्स स्क्वायर यानी कि माइनस पाई का स्क्वायर प्लस में थ्री एक्स, थ्री एक्स यानी कि माइनस पाई और प्लस में वन। इसे सोल्व करेंगे, माइनस माइनस पाई की क्यूब माइनस पाई की क्यूब ही होगा, ठीक है, प्लस में पाई का थ्री मल्टीप्लाई में three multiply minus pi square, तो माइनस पाई का स्क्वायर क्या होगा, माइनस पाई मल्टीप्लाई में माइनस पाई, तो माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा और पाई मल्टीप्लाई में पाई हो जाएगा पाई स्क्वायर, तो आएगा प्लस का पाई स्क्वायर, प्लस का पाई स्क्वायर मल्टीप्लाई में थ्री, तो ये हो जाएगा थ्री पाई स्क्वायर। उसके बाद ये थ्री प्लस का है, ये पाई माइनस का, तो plus minus minus three pi plus में वन। इसे हम आगे सोल्व कर नहीं सकते हैं क्योंकि सभी पावर्स अलग अलग हैं, तो यही हो जाएगा हमारा रिमाइंडर। ठीक है, फोर्थ का आंसर हो जाएगा ये। अब देखते हैं फिफ्थ पार्ट जो दिया गया है हमें फाइव प्लस टू एक्स, तो यहाँ से भी एक्स की वैल्यू निकालेंगे और इसमें पुट करेंगे। तो ये है फाइव प्लस में टू एक्स इक्वल्स टू में रखेंगे जीरो और एक्स की वैल्यू निकालेंगे। तो एक्स की वैल्यू क्या आएगी, सबसे पहले ये जो फाइव है, फाइव इधर प्लस है, दूसरी तरफ जाके हो जाएगा माइनस फाइव और टू एक्स के साथ मल्टीप्लाई है, तो ये दूसरी तरफ जाके हो जाएगा डिवाइड में, तो x की वैल्यू आ गई माइनस फाइव बाई टू, तो x की जगह पर हम पुट करेंगे माइनस फाइव बाई टू को। तो ये पॉलिनोमियल है, मैंने पहले से ही लिख लिया है, ठीक है, ये वाला पॉलिनोमियल यहाँ पर लिख लिया है। तो इसमें minus five by two put करेंगे x की जगह पर, यहाँ पर है x की क्यूब, तो x की क्यूब की जगह क्या करेंगे हम, माइनस फाइव बाई टू की क्यूब कर देंगे, ठीक है, प्लस में थ्री एक्स स्क्वायर यानी कि माइनस फाइव बाई टू का स्क्वायर, प्लस में थ्री एक्स यानी कि three minus five by two और प्लस में वन। इसे सोल्व करेंगे तो माइनस फाइव की क्यूब, सबसे पहले फाइव की क्यूब होता है वन ट्वेंटी फाइव और माइनस साइन है तो minus one twenty five, minus one twenty five upon में टू की भी क्यूब करनी पड़ेगी हमें, टू की भी पावर थ्री है तो टू की क्यूब होता है एट। उसके बाद माइनस फाइव यहाँ पर स्क्वायर भी लगेगा, ठीक है, तो ये यहाँ पे स्क्वायर है थ्री एक्स का स्क्वायर, तो यहाँ पर भी स्क्वायर, तो माइनस फाइव का स्क्वायर माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा और फाइव फाइव ज़ा आ जाएगा ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी फाइव थ्री ज़ा हो जाएगा सेवेंटी फाइव अपॉन में टू का स्क्वायर होता है फोर। उसके बाद थ्री मल्टीप्लाई में माइनस फाइव, थ्री प्लस का है ये माइनस का, तो प्लस माइनस माइनस और थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन अपॉन में टू प्लस में वन। यहाँ पर वन के डिनोमिनेटर में कुछ भी नहीं है तो हमें एलसीएम लेना पड़ेगा, उसके लिए लगा लेंगे हम यहाँ पर वन। तो एट फोर और टू और वन इन सभी का एलसीएम लेंगे, इन सभी का एलसीएम आएगा एट, ठीक है, तो एट एलसीएम आएगा। उसके बाद एलसीएम से इसे सोल्व करेंगे तो minus one twenty five as it is, इसमें हमें क्या मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, वन ट्वेंटी फाइव के डिनोमिनेटर में क्या है एट, तो एट के टेबल में एट कब आता है वन ज़ा पर, तो वन मल्टीप्लाई करेंगे। उसके बाद प्लस का सेवेंटी फाइव, सेवेंटी फाइव के डिनोमिनेटर में क्या है फोर, तो फोर के टेबल में एट कब आता है टू ज़ा पर, तो सेवेंटी फाइव मल्टीप्लाई में टू। उसके बाद माइनस फिफ्टीन, माइनस फिफ्टीन के डिनोमिनेटर में क्या है टू, तो टू के टेबल में एट कब आता है फोर ज़ा पर, तो इसे मल्टीप्लाई करेंगे फोर से। उसके बाद है प्लस वन और वन के डिनोमिनेटर में है वन, तो वन के टेबल में एट कब आता है एट ज़ा पर, ठीक है, तो इसमें मल्टीप्लाई करेंगे एट। अब इसे सोल्व करेंगे तो माइनस वन ट्वेंटी फाइव को वन से मल्टीप्लाई करेंगे, यही रहेगा माइनस वन ट्वेंटी फाइव ही रहेगा। उसके बाद सेवेंटी फाइव और टू को मल्टीप्लाई करेंगे तो सेवेंटी फाइव टू ज़ा होता है वन फिफ्टी और माइनस फिफ्टीन मल्टीप्लाई में फोर, ये है माइनस का ये है प्लस का, तो प्लस माइनस माइनस और माइन फिफ्टीन फोर ज़ा सिक्सटी और प्लस में वन एट ज़ा एट और डिनोमिनेटर में है एट यहाँ पर, ठीक है। तो माइनस, ये माइनस वन ट्वेंटी फाइव है और माइनस में सिक्सटी है, तो इन दोनों को प्लस कर ले, प्लस हो जाएंगे और साइन रहेगा माइनस का ही, तो ये हो जाएगा minus one eight five plus में वन फिफ्टी प्लस में एट। तो 185 में हम अगर वन माइनस वन एटी फाइव में अगर हम 150 प्लस कर देंगे तो हो जाएगा माइनस में 35, तो ये आ जाएगा माइनस थर्टी फाइव प्लस में एट अपॉन में एट। अब माइनस थर्टी फाइव में अगर हम फिर से एट प्लस कर देंगे तो ये आ जाएगा माइनस ट्वेंटी सेवन अपॉन में एट। ठीक है, इसको सोल्व किस तरह से करना है आपको, हमें पता है ये माइनस का बड़ी वैल्यू जो माइनस की होती है तो हमें क्या करना है, 185 में से 150 को माइनस कर लेंगे और साइन हमेशा बड़े का ही रहेगा। ठीक है, तो माइनस का साइन है, माइनस का आ जाएगा, 185 में से 150 को माइनस करेंगे तो आ जाएगा 35, तो माइनस वन थर्टी फाइव। इसी तरह से बड़ा बड़ा साइन 35 के आगे क्या साइन है, माइनस, तो जो भी हम इसको सोल्व करेंगे तो साइन आएगा माइनस का ही। ठीक है, और 35 में से 8 को माइनस कर लो, 35 में से 8 को माइनस करोगे 27, तो आंसर आ जाएगा हमारा माइनस ट्वेंटी सेवन बाई एट। ठीक है, ये हो जाएगा फिफ्थ का रिमाइंडर। सिंपल कॉन्सेप्ट है, रिमाइंडर थ्योरम अगर आपने देखी है, समझी है, तो इस ऐसे क्वेश्चंस को आप इजीली कर सकते हैं।